गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम शुरू करने वाले हैं अपना पार्ट सोलह, जिसका नाम है भारत की एकता। भारत एक विशाल देश है। ये उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में कन्याकुमारी तक और पूर्व में असम से लेकर पश्चिम में कच्छ तक फैला हुआ है। भारत में विभिन्न मतलब अलग अलग प्रकार की जातियाँ, धर्म के लोग रहते हैं। यहाँ कई भाषाएँ बोली जाती हैं। लोग विविध प्रकार की पोशाकें पहनते हैं और नाना प्रकार के भोजन खाते हैं। इन सब विविधताओं के होने पर भी भारत एक है। विविधता मतलब इतनी सारी अलग अलग चीज़ें होने के कारण भी लोग एक हैं। यही भारत की अनेकता में एकता है। गणतंत्र दिवस की झांकियों में भारत के भिन्न भिन्न प्रदेशों की फ़सलें, वहाँ की वेशभूषा, प्राकृतिक सौंदर्य और रहन सहन आदि को दिखाया जाता है। अलग अलग प्रदेशों की झांकियों को देखने से पता चलता है कि भारतीय प्रदेशों के लोगों के रहन सहन और खान पान में विविधता मतलब विभिन्नता है। यही विविधता भारत के लोगों में नवीनता और नवजीवन प्रदान करती है। प्रत्येक प्रदेश के लोग वहाँ की जलवायु और भौगोलिक स्थिति के अनुसार वस्तुओं को अपनाते हैं। यहाँ किसी प्रकार का बंधन नहीं है। आधुनिक युग विज्ञान का युग है। शहरों व गाँवों में सड़कों और रेलवे लाइनों का जाल बिछ चुका है। कार, बस, रेल और वायुयान प्रतिदिन भारत के एक कोने से लोगों को दूसरे कोने तक पहुँचा रहे हैं। अब यदि भारत के किसी प्रदेश में अकाल, भूकंप, बाढ़ आदि प्राकृतिक प्रकोप प्रकोप मतलब कोई भी तरीके की आपदा आ जाती है या मुसीबत आ जाती है तो भारत के दूसरे प्रदेशों तक तुरंत सहायता पहुंचाई जाती है। सब भारतवासी एक होकर उस परेशानी का, विपत्ति का डटकर मुकाबला करते हैं। ऐसे समय पर राहत कोष राहत कोष मतलब पीड़ितों को दिया जाने वाला धन, पीड़ितों को हर सुविधा प्रदान करते हैं। भारत में धार्मिक स्वतंत्रता है। भारतीय संविधान में लोगों को अपनी इच्छा अनुसार धर्म अपनाने की स्वतंत्रता है। कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति को अपनी बात मनाने, मानने के लिए बाध्य नहीं कर सकता। यहाँ भिन्न भिन्न धर्मों के लोग हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, पारसी आदि मिलजुल कर और बिना किसी भेदभाव के रहते हैं। भारत पर किसी भी आक्रमण के समय सब भारतीय एक हो जाते हैं। धर्म का मुख्य उद्देश्य ईश्वर प्राप्ति है। भारत में प्रचलित मतलब जो चलने वाली या फ़ेमस है विभिन्न धर्म, उस सर्वशक्तिमान प्रभु के पास जाने का प्रयास करते हैं, जो सृष्टि का निर्माण और भरण पोषण करता है। सभी धर्म लोगों को नम्रता, दया, सहिष्णुता मतलब सहनशीलता, कर्तव्यपरायणता आदि गुण सिखाकर उन्हें प्रेम और एकता से रहने का संदेश देते हैं। कोई धर्म घृणा, अहंकार, स्वार्थ आदि दुर्गुणों को की शिक्षा नहीं देता। <coughs> यही कारण है कि भारत में लोग धर्म के द्वारा एक दूसरे के समीप आते हैं और सुखपूर्वक जीवन व्यतीत करते हैं। भारत के विभिन्न भागों में आदि कवि वाल्मीकि की रामायण और वेदव्यास की महाभारत का प्रचार है। श्री राम और श्री कृष्ण की जीवन गाथाएँ घर घर गाई जाती हैं। दशहरा, दिवाली, रक्षाबंधन, होली, बड़े दिन, ईद आदि त्यौहार भारत के कोने कोने में मनाए जाते हैं। इन त्योहारों पर भारत में अवकाश होता है। सभी त्योहारों को सब भारतवासी मिलकर मनाते हैं। होली और ईद के अवसर पर लोग वैमनस्य को भूलकर मतलब मनमुटाव को भूलकर एक दूसरे से गले लगते हैं। राष्ट्रीय त्यौहार सब भारतवासी मिलजुल कर हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। राष्ट्रगान भारत के हर विद्यालय एवं राष्ट्रीय संस्थाओं में आदर के साथ गाया जाता है। भारत के प्रत्येक वयस्क को बिना किसी धर्म और जाति के भेदभाव के अपना वोट देकर देश के भावी नेता को चुनने का अधिकार है। भारत के विभिन्न राज्यों के वीर बालकों, वीर पुरुषों, वैज्ञानिकों, कलाकारों एवं साहित्यकारों को सम्मान को समान रूप से सम्मानित किया जाता है। यहाँ स्त्री और पुरुष कंधे से कंधा मिलाकर देश को आगे बढ़ाने का प्रयास करते हैं। देश की एकता में संस्कृत भाषा का महत्वपूर्ण योगदान है। उत्तर भारत की भाषाओं की जननी संस्कृत है और दक्षिण भारत की भाषाओं में संस्कृत का बाहुल्य मतलब अधिकता है। यही कारण है कि भारतवासियों को एक दूसरे के समीप लाने के कारण संस्कृत को सम्मानित स्थान प्रदान किया जा रहा है। राष्ट्र को एक सूत्र में बांधने के लिए भाषा भेद की खाई, गैप को भरने के लिए राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने हिंदी के महत्व को समझाया था। हिंदी सर्वगुण संपन्न भाषा है। इसमें तत्सम, तद्भव, देशी और विदेशी शब्द प्रचुर मात्रा में है। भारत के हर प्रांत में हिंदी बोली जाती है। भारत के हर राज्य में हिंदी फ़िल्में बड़ी उत्सुकता से देखी व समझी जाती हैं। भारत की एकता के लिए सब भारतवासियों का, चाहे वे किसी भी जाति अथवा धर्म से संबंध रखते हैं, ये कर्तव्य है कि वे उदार बने, दूसरों को अपना समझें। जाति, प्रांत, वर्ण आदि के भेदभावों को मिटाकर हम सब एक हो जाएँ। इसी में सब भारतवासियों का कल्याण है। इसी से हमारा भारत उन्नति के शिखर तक पहुँच सकता है। ओके बच्चों तो हम मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय।